नमस्कार किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। सबसे पहले आप सभी को बुराई पर अच्छाई की जीत के पर्व विजयदशमी दशहरा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। किसान साथियों, अक्टूबर का महीना समाप्त हो रहा है और नवंबर शुरू होने वाला है और इस समय नींबू पर हस्त बहार के फूल और फल आए हुए हैं। मैं आपको आज दो प्रकार के पेड़ दिखाऊंगा। ये, ये है पहला पेड़, इसे कुंभकाट कहते हैं। ये कुंभकाट का पौधा है जिसे कुछ लोग पाकिस्तानी भी कहते हैं, पर इसका नाम सही मायनों में कुंभकाट नींबू है। बहुत अच्छा नींबू है। इसकी दो खासियत है। पहली खासियत यह है कि इस पर रोग बहुत कम आता है, शायद इसलिए कि ये ग्राफ्टेड होता है। जट्टी खट्टी या रफ लेमन जो रूट स्टॉक होता है उस पर इसकी ग्राफ्टिंग करते हैं। जब मैं बहुत जगह घूमा, इधर उधर देखा, तो मैंने देखा कि अधिकतर लोगों को ये शिकायत है कि इस पर गर्मियों में नींबू नहीं आते। जी हाँ, ये काफ़ी हद तक सत्य है। इस पर गर्मियों में नींबू नहीं आते और बरसात और सर्दियों में भरकर नींबू आते हैं। जब मैं घूमने लगा तो मैंने बहुत सारे बाग देखे और वहाँ से मैंने कुछ चयन किया और मेरे पास कुछ ये पौधे हैं कुंभकाट के। ये वाला पौधा है, आप इसमें देखिए कि इस पर हस्त बहार के नींबू आए हुए हैं। बहुत ध्यान से देखिए, ये टहनी देखिए पूरी की पूरी फूलों से भरी हुई है। और अगर आप और भी ध्यान से देखें तो ये देखिए, ये नींबू भी बन गया है। ये छोटा नींबू है, ये बड़ा नींबू है। ये मार्च में आपको मिलेगा। ये पूरे इस पर देखिए भरा हुआ है। और अगर इस पौधे को आप चारों तरफ से देखो, अगर आप ये देखोगे तो ये देखिए इस पर ये बड़ा नींबू भी है, ये वाला बड़ा नींबू जो हमें तोड़ लेना चाहिए, ये नींबू है। इसको अगर आप देखोगे ये 30 से 35 ग्राम का नींबू होता है। ये वाला भरपूर रस है इसमें। चारों तरफ से आप देखोगे तो इस पर नींबू ही नींबू है और बहुत छोटा पौधा है। छोटा इसलिए कि मैंने किया हुआ है इसको छोटा, मैं इसकी कटिंग कर देता हूं क्योंकि ये मेरे रास्ते के पास है, ये बहुत पहले लगा दिया था। इस प्रकार के ये तीन पेड़ मेरे पास हैं। वैसे इस कुंभकाट के पांच छह पेड़ हैं, लेकिन तीन पर मैंने देख रहा हूं पिछले दो साल से, ये दूसरा साल है कि इस समय भी इस पर फूल आते हैं और गर्मियों में नींबू आते हैं। तो मैंने क्या किया कि ये पौधे या तो कुछ विशेष हैं या ये हमारी जो नॉर्थ इंडिया की ज़मीन है यहाँ पर ये गर्मियों के नींबू देंगे।
दूसरा जो पौधा है, ये देखिए, ये साई सरबती का पौधा है, जो मेरा बीजू पौधा है। इस साल ये ठीक चल रहा है, पिछले साल थोड़ा इसमें प्रॉब्लम थी जो जड़ गलन की थी, लेकिन अब पौधा सही है, ये तीन साल का पौधा हो गया। इससे जो बड़े वाले पौधे हैं उनमें पिछले वर्ष कुछ नींबू आए थे, अर्थात इस वर्ष इस वर्ष मुझे बरसात के टाइम कुछ नींबू मिले थे और बहुत अच्छे नींबू मिले थे, लेकिन मेरे हिसाब से अभी पौधा छोटा है। अगर इन दोनों पौधों को आप देखो, इस पौधे को और इस पौधे को, इनकी उम्र लगभग एक ही है, दोनों एक ही उम्र के हैं, लेकिन इस पर भरपूर नींबू आते हैं। मैंने इसको छोटा रखा है रास्ते के किनारे से। अब ये क्यों आते हैं और कैसे लिए हैं ये सब मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले चलिए एक पौधा और दूसरा पौधा ये है, आप देखिए कितना बड़ा है, लेकिन समस्या यही है कि ये मेरे रास्ते पर आ गया और मुझे ये हटाना पड़ेगा। आप देखिए कितने फूल आए हुए हैं इस पर भी। अगर आप कुल पौधे पर देखो और इस पर नींबू भी हैं, ये देखिए कितने नींबू हैं, यहीं पर एक दो तीन चार पाँच छः नींबू हैं। ये देखिए नींबू बड़े भी हो रहे हैं और अंदर भी आप देखोगे तो इस पर छोटे-छोटे नींबू हैं। ये देखिए कितने फ्लावर हैं इस पर। पास ये लगभग छह पेड़ हैं और इनमें से तीन पेड़ पर बहुत अधिक मात्रा में जो ये हस्त बहार के फूल आए हुए हैं, फल आए हुए हैं। एक पौधा उधर है बड़ा सा। मैंने क्या किया कि इन तीनों पौधों से कलम लेकर मैंने इन पर ग्राफ्ट कराई और ये पौधे लगभग एक हज़ार पौधे मैंने तैयार कराए। इन पौधों पर हस्त बहार के जो नींबू हैं वो अवश्य आएंगे अगर आप सही प्रकार से देखभाल करेंगे। हमारे यहाँ समस्या क्या है, जो नॉर्थ भारत में है, जो मेरा एरिया है, ये क्षेत्र है सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ और ये तराई वाला जो क्षेत्र है, इसमें ज़मीन में नमी होती है और आपको ये बहुत ध्यान रखना है कि पौधे के तने के पास पानी न लगे। अक्सर किसान भाइयों की शिकायत होती है कि पीले पड़ गए पत्ते, तीन कारण से पीले पड़ते हैं। पहला कारण होता है कि उनकी जड़गलन का कारण होता है, उसकी वजह से होते हैं और शुरू में पत्ते पीले पड़ते हैं, फिर गिरते हैं और फिर डाईबैक शुरू हो जाता है। दूसरा कारण होता है कि उनमें जिंक की कमी होती है और जिंक की कमी को आप ऐसे देख सकते हैं कि पत्ते में उसकी नसें दिखाई देने लगती हैं। और तीसरा होता है कि उनमें अगर कम पीले हैं, जैसे इसमें मेरे पौधे में नहीं है, जो पुराने पत्ते हैं वो तो पीले होकर गिरेंगे ही, उसमें नाइट्रोजन की कमी होती है।
अगर आप सही प्रकार से उसकी जड़ के आसपास, जैसे मैंने ये किया हुआ है, आप ये देखिए, ये ऊंचा हिस्सा किया हुआ है, ये ये वाला, और आज मैं इसमें फिर ये अपना टीलर चलवाऊंगा और इसको यहाँ तक जो कैनोपी तक है थोड़ा ऊंचा करा दूंगा और फिर इसमें पानी नहीं लगेगा। अगर सही प्रकार से किया जाए और आपके पास सही वैरायटी हो तो आपको नींबू हस्त बहार के मिल सकते हैं। अगर आपको इसके पौधे चाहिए तो हमसे संपर्क कर सकते हैं और पौधे ले जा सकते हैं। दूसरी इसकी खासियत बात है कि दूसरी इसकी खास बात है कि ये बहुत तेज़ी से बढ़ता है, रोग कम आते हैं, तेज़ी से बढ़ता है और इस पर नींबू भरपूर आते हैं। हाँ, एक छोटी सी इसमें कमी है, जिसे आप कमी भी कह सकते हैं, अच्छी बात भी कह सकते हैं, कि इसका छिलका थोड़ा पतला होता है। इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि ये नींबू जो जैसे मैं दिखा रहा हूँ, ये दो नींबू, ये इतना पीला नहीं होने देना, आपको इतना नींबू तोड़ना है, ये ये इस तरह से तोड़ना है। ये ये देखिए, अगर मैं इसे दबाऊंगा तो देखिए रस निकलता है इसमें से। तो नींबू पीला न होने दें और थोड़ा तोड़ लें और मार्केट में भेजें तो अच्छा होगा। अगर मैं इस नींबू को काट कर दिखाऊंगा तो इसका छिलका हल्का सा थोड़ा मोटा निकलेगा। ये नींबू बहुत अच्छा नींबू है और इस पर मैंने दिखा दिया कि हस्त बहार के नींबू है, गर्मियों के फल आएंगे। उस समय भाव जो है ना, थोक में भी 80 से 100 रुपए किलो, पिछले दो साल से तो ये भाव चल रहा है। अगर आपके एक पौधे पर 20 किलो भी नींबू आ गए तो आप सोचिए एक पौधे से कितने पैसे मिलेंगे। और तीसरी एक बात और खास है कि इसे आप 12 बाई 12 पर लगा सकते हैं, क्योंकि इसकी थोड़ी कटिंग भी हो जाती है, ये बहुत नीचे तक फैलता है, कांटे कम होते हैं इसमें, और इसकी थोड़ी कटिंग भी कर सकते हैं। आप 12 बाई 12 पर लगा सकते हैं। थोड़ी बीच में जगह चाहिए तो 15 बाई 12 पर लगा सकते हैं, और अगर थोड़ा और खुला चाहिए तो 15 बाई 15 से अधिक मत लगाना है इस वाले नींबू को। अगर आप सही प्रबंधन करेंगे, 12 बाई 12 पर लगाएंगे तो आपके एक एकड़ में 300 पौधे मिलेंगे। और 300 पौधे लगाने से आप देख लीजिए कि अगर प्रत्येक पौधे पर 40 किलो भी नींबू आ जाते हैं तो आप अगर वो मरते मरते भी 30 रुपए किलो भी बिकते हैं तो 1200 रुपए का एक पेड़ बैठता है, यानी कि एक एकड़ में आपको ढाई लाख रुपए की पैदावार मिलेगी। अगर आप उसमें से मोटा मोटा एक लाख प्रति एकड़ प्रति वर्ष खर्चा भी मान लें तो भी आपको डेढ़ लाख रुपए, और और भी कम कर लीजिए तो एक लाख रुपए बड़े आराम से मिल सकते हैं।
किसान साथियों, ये थी मेरी दो वर्ष के मेरे रिसर्च पर, अनुसंधान पर एक वीडियो जो मैंने आप लोगों को दिखाई है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट कर अवश्य बताएं। और हाँ, अगर इसके पौधे चाहिए, अभी भी मेरे पास लगभग 500 से 600 पौधे बचे हुए हैं। अगर आपको चाहिए तो आप मुझसे इन व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।